Welcome to my channel. देखिए, मैं स्टार्ट करने वाला हूँ CSS का ये दूसरा लेक्चर है <clears throat> और दूसरे लेक्चर में मैं आपको CSS के बारे में, इनलाइन CSS के बारे में बताने वाला हूँ। कैसे हम इनलाइन CSS का इस्तेमाल करेंगे और क्या यूज़ है, कैसे करेंगे इनलाइन CSS। <clears throat> तो स्टार्ट करते हैं और मैं एक वेब पेज आपके सामने बनाता हूँ। यहाँ पे मेरे पास एक मैंने फ़ाइल बना के रखी हुई है पहले से ही, मैं इसे बंद कर देता हूँ। एक नई फाइल बना लेते हैं जिससे आपको आराम हो जाएगा। आप देखेंगे नए सिरे से। न्यू में जाइए, फाइल बन गया है, फाइल को सेव कर लीजिए। <clears throat> अभी तक सारे वीडियोस हमारे नोटपैड पे थे, अब ये नोटपैड प्लस प्लस एक आईडीई है, उस आईडीई पे हम बना रहे हैं। यहाँ पे आके और आपको जो है एचटीएमएल डॉक्यूमेंट यहाँ पे ले लेना है और इसको मैंने सेव कर दिया है। किस नाम से सेव हो रहा है तो नाम रख देते हैं कुछ। इसका नाम है वन, इसका नाम है वन या इसका नाम है Durgesh, D U R G S H। मेरा नाम दुर्गेश मिश्रा है, मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे अब जो है हमने सेव कर लिया है। यहाँ पे ब्राउज़र में आना है और लिखना है Durgesh dot H T M L. और नॉट, मैं इतना ही नहीं करूँगा, मैं बता रहा हूँ कहाँ से होगा। दुर्गेश ये सेव हो गया डेस्कटॉप पे, ठीक है। इसको हटा लेते हैं और डेस्कटॉप पे दुर्गेश को ओपन करते हैं। यहाँ पे सर्च करिए दुर्गेश, आपको मिल जाएगा। ये दुर्गेश नाम की फाइल आपकी खुल के आ गई है। अब क्या करना है, हमको कोडिंग करनी है। कैसे करेंगे इसको देखना है और हमें एच टी एम एल में इनलाइन CSS करना है। सेम प्रोसेस जो हमने लास्ट टाइम किया है वही हम करेंगे और इसको मैक्सिमाइज किया जाए। <clears throat> H T M L body body and H T M L, H T M L. ये आपका, आपका एच टी एम एल स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे जो है मैं एक CSS लगाता हूँ एच वन के ऊपर। एच वन जो है एक selector है, यहाँ पे एच वन लिखते हैं। अब एच वन में CSS लगाना है, इनलाइन CSS, सिर्फ एच वन, यानी ये, और एच वन कहाँ पे, ये एच वन सिर्फ इसी लाइन के लिए, अगले लाइन में एच वन काम नहीं करेगा। तो एच वन एक selector कहा जाएगा, उसका डिक्लेरेशन देने के लिए हम लिखेंगे स्टाइल। स्टाइल, इस स्टाइल में डबल कोट में जाएं और यहाँ पे जो है CSS लिखना शुरू कर दें। तो क्या चाहते हैं आप, तो मैं चाहता हूँ कि एच वन की विड्थ और हाइट जो है मैं सेट करूँ। W I D T H width, H H one की जो विड्थ है आप सौ परसेंट दे दें। आगे हम देखेंगे कैसे देते हैं। हंड्रेड परसेंट। हाइट, हाइट हम दे देंगे यहाँ पे टेन परसेंट। हाइट जो दे देंगे वो क्या है, टेन परसेंट। और इसको हम कलर कर देंगे। कलर कैसे करते हैं, तो कलर जो है हम करेंगे येलो करते हैं। तो कलर के लिए होता है background colour, background dash colour. यहाँ पे आ जाएंगे Y E double L O W yellow. ये आपका एच वन बन के आ गया है। सेमी कॉलन लगाइए और लाइन को बंद करिए। यहाँ पे इसे एच वन को भी क्लोज कर दीजिए, एच वन। अब हम एच वन के अंदर जो है कंटेंट लिखेंगे। कैसे लिखना है, तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ D U R G S S Durgesh sir, C L A double S E S classes, DurgeshSir classes. अब यहाँ पे इसको मैंने यहाँ सेव कर दिया, रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे आपको एच वन बन के आ रहा है। अब देखते हैं क्या प्रॉब्लम आई है, क्योंकि ये इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। तो एक बार चेक किया जाए। एच वन जो है उसका स्टाइल है, विड्थ, विड्थ हमने दिया हुआ है हंड्रेड, बैकग्राउंड कलर में जो ये येलो है ना, यहाँ पे कोलन हमने नहीं लगाया। लास्ट लेक्चर जो मैंने डाला है, पहले लेक्चर को आप जरूर देखें। यहाँ पे हमारा एच वन बन के आ गया है। अब हमको क्या करना है, मैं चाहता हूँ इसका अलाइनमेंट जो है वो सेंटर में आ जाए, तो हम इसको यहाँ पे लिखेंगे text align, T E X T, text align. यहाँ पे आप देखने को मिल रहा है टेक्स्ट अलाइन क्या, colon centre, text align centre, यहाँ पे सेंटर दे देंगे और सेमी कॉलन आप लगा दीजिए और इसको सेव करिए और आप जो है रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे ये सेंटर में टेक्स्ट मिलेगा। मैंने क्या किया है तो यहाँ पे आपको दिखाऊं, मैं थोड़ा सा इसका जूम कम करते हैं और यहाँ पे आप देखेंगे तो एच वन में मैंने स्टाइल लगाया हुआ है, ये एच वन हमारा पूरा पूरा तैयार है। इसके नीचे जस्ट एक और मैं, अ, डिवीज़न बना रहा हूँ, तो, अ, एच वन हमारा बन चुका है। एच वन का सभी डिवीज़न नहीं बनाएंगे, थोड़ा सा और इसमें कोड डालते हैं। अभी एक पैराग्राफ लिखेंगे हम इसके नीचे जस्ट, तो हम एक पैराग्राफ लिखते हैं। पैराग्राफ का जो टैग होता है ना, यानी पैराग्राफ का जो selector होता है वो पी होता है। पी में स्टाइल लगाइए, S T Y L E style, P में स्टाइल लगाएं और स्टाइल जो है यहाँ पे आप स्टाइल में, आ, मैं एबव जो स्टाइल दिखाई दे रही है उसको कॉपी कर लेते हैं, थोड़ा सा चेंज करेंगे क्योंकि CSS में, आ, अलग-अलग सबके लिए प्रॉपर्टी हम नहीं लिखते हैं, क्योंकि प्रॉपर्टी सबके लिए सेम होती है, अधिकतम जगहों पे सेम होती है। यहाँ पे एक पैराग्राफ जो है वो हमने ले लिया है और यहाँ पे पी में लिखिए hi this is DurgeshSir, hi this is DurgeshSir मैंने यहाँ पे लिख दिया है। और पैराग्राफ को हम बंद कर देंगे, स्लैश पी लगा के यहाँ पे इसे हम बंद कर देंगे। रिफ्रेश करेंगे तो आपका पैराग्राफ यहाँ पे बन के आ गया। लेकिन देखिए कलर जो है येलो है, थोड़ा सा कलर चेंज करिए और कलर जो है यहाँ पे लिखिए L I G S T light, F five. बहुत लाइट नहीं हो गया, हाँ थोड़ा सा हल्का सा लाइट येलो मैंने कर दिया है, या लाइट, अ, येलो की जगह लाइट जो है हम करेंगे थोड़ा सा और अच्छा जगह दिखे, G R double E N green, शायद अच्छा बने, लाइट ग्रीन ये दिखाई दे रहा है, अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे लेकिन ये हमको सेंटर नहीं चाहिए, हमको ये सेंटर नहीं चाहिए, हमको चाहिए आर आई राइट, हमको ये राइट साइड में चाहिए। तो हम अलाइनमेंट क्या कर देंगे, राइट दे देंगे। देखेंगे टेक्स्ट तो हमारा राइट साइड में टेक्स्ट हो गया है। अगर आपको राइट की जगह लेफ्ट चाहिए तो लेफ्ट लिख दीजिए, एल ई एफ टी, तो ये हमारा टेक्स्ट जो है वो लेफ्ट साइड में आ जाएगा। आ गया लेफ्ट में। आप चाहते हैं फॉन्ट साइज बड़ा करना, फॉन्ट साइज बड़ा करना तो लिखना है आपको F O N T font dash size, font size, और आप फॉन्ट साइज में जाएं और क्या फॉन्ट साइज देना चाहते हैं, तो मैं फॉन्ट साइज देना चाहता हूँ ट्वेंटी पी एक्स, बीस पिक्सल का फॉन्ट साइज यहाँ पे दीजिए और रिफ्रेश कर दीजिए, तो बीस पिक्सल का फॉन्ट साइज हमारा आपके सामने बन के आ गया है। अब इस पैराग्राफ में जितना आपको लिखना है वो आप लिख सकते हैं। मैं इसी लाइन को कॉपी करके पेस्ट करता हूँ, control C and control V, तो ये आपको मल्टीपल लाइंस जो है वो मिल जाएगा। कंट्रोल एस करके देखिए एफ फाइव, तो यहाँ पे आपके पैराग्राफ में बन रहा है। अब देखिए क्या है ना कि जब आप पैराग्राफ बना रहे हैं तो हाइट जो है वो टेन परसेंट हमारा हाइट हमने दिया हुआ है, तो ये आउट जा रहा है थोड़ा सा, तो हम इसको टेन की जगह कर देंगे फिफ्टीन परसेंट और आप सेव कर देंगे। तो यहाँ पे जो है आपका दूसरा जो है एक पैराग्राफ बन गया है। अब ऐसे ही आप डिव लगाएं, पैराग्राफ के लिए लगाएं, हेडिंग के लिए लगाएं, टेक्स्ट बॉक्सेस के लिए लगाएं, हम इनपुट का डिव देखेंगे। बने रहें हमारे साथ। Thanks for watching, bye bye.